हर 22 मार्च को सिर्फ बिहार दिवस ही नहीं, बलकि विष्व जल दिवस भी मनाया जाता है विष्व जल दिवस यानि की World Water Day को मनाने का मुख्य उदेश विष्व भर में पीने के पानी के आपूर्दी करना और उसका महत्व समझाने का है दुनिया को पानी की जरुरत को समझाने के उद्देश से ही विश्व जल दिवस को मनाने की प्रथा शुरू की गई थे आपको बताने कि हर साल विश्व जल दिवस को मनाने के लिए एक थीम रखा जाता है ठीक उसी तरह इस साल की थेम वैलूइंग वॉटर रखी गई है यानि की पानी की महत्र को समझना इसका लक्षे लोगों को पानी का महत्र समझाना है ये दिवस ताजे पानी के महत्रों को फैलाने के लिए मनाया जाता है और ये दिन सायुक्त राष्ट द्वारा और साथ ही दुनिया भर में विबिनाने संगटनों द्वारा मनाया जाता है अगर बात करें कि विश्व जल दिवस को क्यों मनाया जाता है तो वो इसलिए ताकि विश्व भर के सभी विक्सित देशों में स्वच पेजल उपलाद हो सके इसके अलावा इस दिन जल संकट्षन के महत्व पर भी जोर दिया जाता है वर्तमान समय में भारत सहीत विश्व भर में पीने के पानी के शोत कम होते जा रहे है मनुष्य पानी की महत्व को भूलता जा रहा है इसे के चलते आज जल संकट सब के सामने है विश्वगर में साव जल की अनुपल अब्दा के चलते ही जल जनित रोग महमारी का रूप ले रहे हैं आपको बता दे कि सयुक्त राष्ट ने दुनिया को पानी की जरूरत से अवगत कराने के उद्देश से विश्व जल दिवस मनाने की शुरुवात की थी साल 1992 में रियो डी जनूरियोग में आयुजित फर्यावरन और विकास पर सयुक्त राष्ट सम्मेलन में विश्व जल दिवस को मनाने की शुरुवात की गई थी इसका आयुजित पहली बार 1993 में 22 मार्ट को हुआ था विश्व जल दिवस को मनाने का उद्देश दुनिया को ये बताना है कि पानी बचाना कितना जरूरी है ये हमारा मोलबूत संसाधन है इससे कई काम संचालिस होते हैं और इसी की कमी से ज्यादतर क्रिया कलाप ठप हो सकते हैं लोगों को बताना कि पानी के बिना उनके अस्तित्व पर संकट गहरा सकता है जही इसका मोल उद्देश है हर साल विश्व जल दिवस के मौके पर कई तरह के कारिक्रम को आयोचन होता है भाशन, कविताओं और कहानियों के माध्यम से लोगों को जल संरक्षन और कमहत्य समझाने की कोशिश की जाती है कई तरह के तस्वीरे और पोस्टर शेयर किये जाते हैं जिनका उत्देशे लोगों को पानी की जरूरते समझना होता है